हेलो दोस्तों, आज हम लोग differentiation के दो सम देखने वाले हैं। तो यहाँ पे बहुत सिंपल है, मैंने आपको बोला था कभी भी कॉस इनवर्स होगा, इससे पहले वाली वीडियोस आप देख लेना, आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो यहाँ पे मैंने आपको ऐसा बोला था कॉस इनवर्स का मतलब आपको अंदर कॉस बनाना है। अब अंदर कॉस बनाना है तो अंदर कॉस बनाने के लिए x को आप क्या पुट करोगे ताकि कॉस आ जाएगा। तो थोड़ा प्रैक्टिस करोगे तो आपको पता चलेगा कि अगर मैं x को साइन थीटा डालता हूँ तो मेरा यहाँ पे वन माइनस साइन स्क्वायर जो कि कॉस स्क्वायर हो जाएगा। तो अब यहाँ पे कॉस स्क्वायर होगा तो कॉस स्क्वायर हमें हमें काम नहीं आएगा, ठीक है। तो क्योंकि स्क्वायर हमें नहीं चाहिए, हमें सिर्फ कॉस चाहिए, तो ये वाले पार्ट में हम अटक जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे कॉस स्क्वायर ये सब समथिंग आने वाला है। तो अब इसको वो वाले वे से मत करना जो मैंने आपको ऑलरेडी बताया था। तो अब यहाँ पे क्या करना है, इसको नॉर्मली जनरली कर दो। कैसे, मैंने आपको बताया था, इसको डिफ्रेंशिएट करो तो ये हो जाएगा d y by d x हो जाएगा, ये हो जाएगा डेरिवेटिव हो जाएगा किसका, cos inverse of one minus x square का। देखिए कभी भी कुछ भी चीज MATHEMATICS सीख रहे हो ना तो आप हर एक चीज उसका देखिए, हर एक वे देखिए क्या हो सकता है क्या नहीं हो सकता है। तो अब यहाँ पे ये इसका फॉर्मूला हमें पता है कॉस एक्स का, इसको मैं एक्स बोल रहा हूँ, कॉस एक्स का क्या होता है one upon minus one upon root of one minus x square, but x के बदले मैं क्या पुट करूंगा, ये वाला पार्ट पुट करूंगा और फिर से डेरिवेटिव लूंगा किसको, जिसको मैं एक्स बोल रहा हूँ, तो यहाँ पे वन माइनस एक्स स्क्वायर आ जाएगा। अब आपको चाहिए तो ये वाला पार्ट आप ओपन कर लीजिए ये स्क्वायर को, तो यहाँ पे हो जाएगा वन माइनस ये क्या हो जाएगा वन और ये हो जाएगा minus two x square plus x to the power four, और यहाँ पे ये क्या हो जाएगा, इसका वन का डेरिवेटिव जीरो और इसका डेरिवेटिव हो जाएगा टू एक्स, एक्स स्क्वायर का डेरिवेटिव। अब यहाँ पे देखिए मैं क्या कर रहा हूँ, यहाँ पे आप ढंग से देखोगे तो यहाँ पे वन और वन कैंसिल हो जाएगा और फिर माइनस इसको पॉजिटिव कर देगा, तो यहाँ पे हो जाएगा two x square plus x to the power four और ऊपर मल्टीप्लाई हो जाएगा माइनस टू एक्स। अब ये माइनस माइनस इसको पॉजिटिव कर देगा तो ये हो जाएगा टू एक्स और इसमें से एक्स स्क्वायर अगर बाहर निकला तो वो एक्स हो जाएगा कॉमन, तो यहाँ पे टू प्लस एक्स स्क्वायर बचेगा, तो एक्स एक्स कट, मतलब आपका आंसर हो जाएगा two root of two plus x square. तो आपको ये ऐसा सिंप्लीफाई भी करना है। अब जैसे कि ये हम देखते हैं, ठीक है, अभी यहाँ पे हम ऐसा नहीं बोल सकते कि यहाँ पे कॉस और इनवर्स से कट हो जाएगा, नहीं, क्योंकि यहाँ पे क्यूब है। अगर सिर्फ आपका कभी भी कॉस इनवर्स और कॉस ऐसा रहता है और समथिंग कुछ तो रहता है तभी ये कट होगा, वरना नहीं होगा, ठीक है। तो यहाँ पे क्यूब है तो क्यूब में सबसे पहले मैं y को अच्छे से लिख लेता हूँ, ये हो जाएगा cos of cos inverse of x cube का होल क्यूब हो जाएगा, ठीक है। अब ये एक्स क्यूब है ना, तो इसका डेरिवेटिव क्या हो जाएगा, सबसे पहले मैं इसका डेरिवेटिव लिख लेता हूँ, इसका डेरिवेटिव हो जाएगा थ्री एक्स स्क्वायर, ठीक है, क्योंकि मैं इसको पूरे को एक्स बोल रहा हूँ, और फिर से डेरिवेटिव हो जाएगा किसको, जिसको मैं एक्स बोल रहा हूँ, तो ये एक्स क्या है मेरा cos of cos inverse of x cube, और यहाँ पे क्या हो जाएगा वही सेम चीज cos of cos inverse of x cube. अब यहाँ पे मैं सेम चीज three cos of cos inverse of x cube लेता हूँ, और यहाँ पे अब डेरिवेटिव ऑफ क्या हो जाएगा, कॉस एक्स हो जाएगा, क्योंकि अब ये एक्स है तो आपको समझेगा कैसे एक्स चेंज हो रहा है। तो कॉस एक्स का डेरिवेटिव हो जाएगा sine x minus sine x, तो ये हो जाएगा माइनस साइन एक्स, और फिर से डिफ्रेंशिएट करूंगा किसको, जिसको मैं एक्स बोल रहा हूं, तो derivative of cos inverse of x cube आ जाएगा। अब देखिए ये जो पूरी, ये जो पूरा पार्ट है ये सेम आपका यहाँ पे आ जाने वाला है, ये रूट, ये ब्रैकेट वाला और ये वाला पार्ट। और अब मैं क्या करूंगा, कॉस इनवर्स ऑफ एक्स ये है, तो कॉस इनवर्स ऑफ एक्स का डेरिवेटिव क्या, minus one upon root of one minus x square, but x की वैल्यू तो एक्स क्यूब है तो उसका स्क्वायर आ गया। और फिर से डेरिवेटिव लूंगा किसका, एक्स क्यूब का, क्योंकि मैं इसको एक्स बोल रहा हूँ ना। अब मेरा एक्स क्यूब एक्स एक्स ही है, तो अभी नेक्स्ट स्टेप में हमारा आंसर आ जाएगा। मतलब इन शॉर्ट आपको तब तक डिफ्रेंशिएट करना है जब तक वो एक्स ना बन जाए। तो अभी अगर मैं सब टर्म को एक साथ लिख लेता हूँ तो यहाँ पे देखिए, ये देखो, ये जो ब्रैकेट रहेगा वो ये यहाँ पे आने वाला है, तो माइनस माइनस तो पहले प्लस हो जाएगा। तो यहाँ पे थ्री ये वाला पार्ट मैं लिख लेता हूँ, cos of cos inverse of x cube का होल स्क्वायर, और यहाँ पे माइनस वाला पार्ट है तो इसके साथ पॉजिटिव हो जाएगा, जो कि सिर्फ बचेगा sine of cos inverse of x cube, और यहाँ पे नीचे क्या बचेगा, root of one minus x cube, और ये टू है तो x to the power six हो जाएगा, और ऊपर इसका डेरिवेटिव हो जाएगा थ्री एक्स स्क्वायर। थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है बट ये आपका आंसर हो जाएगा।
हेलो दोस्तों, मेरा नाम Jatin sharma है। IIT JAM mathematics में मेरा All India Rank 406 था। मैं ऑनलाइन पर्सनल लेक्चर या तो डाउट सॉल्विंग रहता है, कोई भी क्लास रहेगा, कोई भी टॉपिक रहेगा Mathematics का, degree का भी रहेगा तो भी चलेगा। आप मुझे कॉल या WhatsApp कर सकते हैं, ईमेल एड्रेस भी मिल दिया है। आप सब्सक्राइब कीजिए चैनल को, और ये वीडियो में अगर आपको कुछ भी डाउट रहेगा तो आप मुझे फेसबुक या Instagram पे पूछ सकते हैं, मैं आपको रिप्लाई करूंगा। लिंक डिस्क्रिप्शन में है।